जय श्री हरि। Spiritual Gyan चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। Spiritual Gyan चैनल में वीडियोस की एक सीरीज शुरू होने जा रही है। इस सीरीज में सभी सच्ची घटनाएं आप लोगों को सुनने मिलेंगी जिन भक्तों को भगवान ने दर्शन दिए हैं। आज की कथा कदमखंडी जी महाराज की है, जिनकी जटाओं को स्वयं लाडली जी महाराज ने सुलझाया था। एक बार वृंदावन में एक संत हुए कदमखंडी जी महाराज। उनकी बड़ी बड़ी जटाएं थीं जो वृंदावन के सघन वन में जाके भजन करते थे। एक दिन जा रहे थे तो रास्ते में उनकी बड़ी बड़ी जटाएं झाड़ियों में उलझ गईं। उन्होंने खूब प्रयत्न किया किंतु सफल नहीं हो पाए और थक करके वहीं पर बैठ गए। बैठे बैठे गुनगुनाने लगे, मुरलीधर छलिया मोहन, हम भी तुमको दिल दे बैठे, गम पहले से ही कम तो ना थे, एक और मुसीबत ले बैठे। बहुत से व्रजवासी जन आए और बोले, बाबा हम सुलझा देवें तेरी जटाएं। तो बाबा ने सबको डांट के भगा दिया और कहा कि जिसने उलझाई है वो ही आएगा अब तो सुलझाने को। बहुत समय हो गया बाबा को बैठे बैठे, तुम आते नहीं मनमोहन क्यों, इतना हमको तड़पाते हो क्यों, प्राण पखेरु लगे उड़ने, तुम हाय अभी शर्माते हो क्यों। तभी सामने से पंद्रह सोलह वर्ष का सुंदर किशोर हाथ में लकुटी लिए आता हुआ दिखा, जिसकी मतवाली चाल देखकर करोड़ों काम लजा जाएं। मुखमंडल करोड़ों सूर्यों के जितना चमक रहा था और चेहरे पे प्रेमियों के हृदय को चीर देने वाली मुस्कान थी। आते ही बाबा से बोले, बाबा हम सुलझा दें तेरी जटा। बाबा बोले, आप कौन हैं श्रीमान जी? तो ठाकुर जी बोले, हम हैं आपके कुंज बिहारी। तो बाबा बोले, हम तो किसी कुंज बिहारी को नहीं जानते। तो भगवान फिर आए थोड़ी देर में और बोले, बाबा अब सुलझा दें। तो बाबा बोले, अब कौन है श्रीमान जी? तो ठाकुर बोले, हम हैं निकुंज बिहारी। तो बाबा बोले, हम तो किसी निकुंज बिहारी को नहीं जानते। तो ठाकुर जी बोले, तो बाबा किसको जानते हो वो बताओ। तो बाबा बोले, हम तो निभृत निकुंज बिहारी को जानते हैं। तो भगवान ने तुरंत निभृत निकुंज बिहारी का स्वरूप ले लिया। ले बाबा अब सुलझा दूं? तब बाबा बोलो, चोरे लाला हम पागल बनावे लगियो, निभृत निकुंज बिहारी तो बिना श्री राधा जो एक पल भी न रह पावे, और एक तू है अकेलो सोटा सो खड़े हो है। तभी पीछे से मधुर रसीली आवाज आई, बाबा हम यही हैं, ये थी हमारी श्री जी। श्री जी बोली, आप सुलझा देवें बाबा आपकी जटा। तो बाबा मस्ती में आके बोले, लाडली जो आपका दर्शन पा लिया, अब ये जीवन ही सुलझ गया, जटा की क्या बात है। तो लाडली जी महाराज की जय हो। कैसी लगी आपको ये कथा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। इसी तरह की और वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thanks for watching.